हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज हम बात करेंगे CITS entrance exam COPA trade वालों के बारे में। COPA और CSA दोनों एक ही नाम है। COPA पहले नाम जाना जाता था कंप्यूटर ऑपरेटर प्रोग्रामिंग असिस्टेंट, अब लेकिन इसी नाम को हम CSA नाम से भी जानते हैं, computer software application. तो ये सेशन दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है, ये दोनों सेम ही है, जिसमें हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को इंक्लूड किए हैं। ये मॉडल पेपर 21 है, ठीक है। तो अभी तक अगर आपने 1 से लेकर 20 तक मॉडल पेपर नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। प्ले लिंक का, प्लेलिस्ट का मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, यहाँ या यहाँ आई बटन में भी दे दूंगा और लास्ट के कार्ड में भी दे दूंगा, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। चलिए, लास्ट क्वेश्चन में कराया था 20 नंबर में, 25 नंबर का क्वेश्चन कराया था, प्रॉफिट और लॉस किस नाम से जानते हैं। तो प्रॉफिट और लॉस किससे निकालते हैं, एक्सपेंस प्लस रिवेन्यू से, यानी कि हमने कितने खर्च रुपए किए और कितने रिवेन्यू से आए, ठीक है। तो रिवेन्यू क्या हो सकता है, जितने में हमने खरीदा उससे कम भी आ सकता है, उससे अधिक भी आ सकता है। कम आएगा तो लॉस और अधिक आएगा तो प्रॉफिट होगा। चलिए अब इससे आगे हम करते हैं 26 नंबर से। अगर आपने अभी तक पिछली की सभी वीडियो नहीं देखा है 1 से 20 तक, तो प्ले, प्लेलिस्ट से जरूर देख लें। आप, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, यहाँ आई बटन पे भी मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। 26 नंबर दिया है अकाउंटिंग is, accounting क्या है, साइंस है, अकाउंटिंग क्या है, साइंस है, आर्ट है, या दोनों है, या इनमें से कोई नहीं। तो अकाउंटिंग इनमें से कोई नहीं है दोस्तों, अकाउंटिंग इनमें से कोई नहीं है, यानी कि करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a variable which is declared inside a method is called variable, यानी कि ऐसा वेरिएबल, वेरिएबल मीन्स क्या होता है, बदलने वाला, डिक्लेयर इनसाइड मेथड, यानी कि जो डिक्लेयर करता है इनसाइड मेथड को उसको क्या कहते हैं, उस वेरिएबल को क्या कहते हैं। 27 नंबर का क्वेश्चन, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, लोकल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which segment is eBay in an example, इनमें से ईबे जो है किसका एग्जाम्पल है, सेगमेंट का, बी टू बी का, सी टू बी का, सी टू सी का, या नन ऑफ these. तो यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा ईबे जो है सेगमेंट वो किसी का नहीं है इनमें। नेक्स्ट है which type of deals with auction, auction के साथ कौन सा डील होता है, तो ऑक्शन के साथ जो डील होता है वो है B to C. Next question है व्हाट स्टोर्स एक्सेल डाटा, यानी कि एक्सेल डाटा में क्या स्टोर होता है ये बताना है, कंपार्टमेंट या वेरिएबल या मैक्रो या फील्ड। तो एक्सेल डाटा में जो स्टोर होता है वो मैक्रो होता है। क्या होता है? मैक्रो। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी वन नंबर दिया है which is not a function of a e commerce. इनमें से कौन सा ई कॉमर्स का फंक्शन नहीं है, ये बताना है आपको। तो ई कॉमर्स का फंक्शन नहीं है, मार्केटिंग, एडवर्टाइजिंग या वेयर हाउसिंग या नन ऑफ these. तो ई कॉमर्स का यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं है। ई कॉमर्स का मतलब क्या होता है? जो ऑनलाइन बिजनेस किया जाता है ना, ई मार्केटिंग होता है, उसी को ई कॉमर्स कहा जाता है। ई कॉमर्स के द्वारा बहुत से डील होते हैं आपके अंतर्गत। जैसे अगर आप ऑनलाइन ट्रीटमेंट कराते हैं तो ऑनलाइन बुकिंग करते हैं, उसे भी ई कॉमर्स कहते हैं। मेडिकल से भी, यानी कि सभी क्षेत्र जो ऑनलाइन से जुड़े हुए हैं वो ई कॉमर्स होता है। ठीक है, नेक्स्ट है what are the most common commonly use input device today. यानी कि बहुत से हम डिवाइस यूज करते हैं, उसमें से कॉमन जो यूज करते हैं इनपुट डिवाइस आज के दौर में वो क्या है? Keyboard, mouse, both A and B, यानी कि दोनों, कीबोर्ड और माउस दोनों, या इनमें से कोई नहीं। तो आप सभी को पता है कीबोर्ड भी एक क्या है, इनपुट डिवाइस है, और माउस भी, जिसका आजकल हम यूज काफी ज्यादा करते हैं। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं थर्टी थ्री नंबर दिया है which one is also known as plastic money. इनमें से कौन सा प्लास्टिक मनी के नाम से जाना जाता है? आपका कमेंट बॉक्स में आंसर आना चाहिए। Credit card, debit card, paper cash या ऑल ऑफ these. तो इनमें से जो प्लास्टिक मनी के रूप में जान, प्लास्टिक मनी के रूप में जाना जाता है क्रेडिट कार्ड को, याद रखिएगा, अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फोर नंबर दिया है which one is not use as a security mechanism. इनमें से कौन सा सिक्योरिटी मैकेनिज्म के रूप में प्रयोग नहीं करते हैं? इंक्रिप्शन, क्रिप्टोग्राफी, वैलेट्स या डिजिटल सिग्नेचर। तो यहाँ करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, वैलेट्स को सिक्योरिटी मैकेनिज्म के अंतर्गत प्रयोग नहीं करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty five number, secret key is used for. Secret key का प्रयोग क्यों करते हैं ये आपको बताना है। तो सीक्रेट क्यू, की का प्रयोग क्यों किया जाता है? पब्लिक की क्रिप्टोग्राफी के लिए, प्राइवेट की क्रिप्टोग्राफी के लिए, या एसिमेट्रिक की क्रिप्टोग्राफी के लिए, या नन ऑफ these. तो जो सीक्रेट की प्रयोग में लाते हैं वो है प्राइवेट की क्रिप्टोग्राफी। नेक्स्ट क्वेश्चन है e banking is a also known as. E banking को अन्य किस नाम से जानते हैं? एटीएम्स के नाम से, नेट बैंकिंग के नाम से, ट्रेडिशनल बैंकिंग के नाम से, या नन ऑफ these. तो ई बैंकिंग का मतलब होता है कि आप जो भी लेन देन करेंगे नेट के माध्यम से करेंगे, तो हम ई काम ई बैंकिंग को किस नाम से जानते हैं और किस नाम से जानेंगे? नेट बैंकिंग के नाम से। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty seven number, which one is an online payment method. इनमें से कौन सा ऑनलाइन पेमेंट मेथड है ये बताना है आपको। ऑनलाइन पेमेंट, पेमेंट मेथड कौन सा है? कैश ऑन डिलीवरी क्या होता है कि जब आ जाए तब प्रोडक्ट जब आ जाता है तब हम डिलीवरी करते हैं, यानी कैश डिलीवरी होता है, पेमेंट ऑनलाइन पेमेंट नहीं करते हैं ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कैश बिफोर डिलीवरी, ठीक है।
डिमांड ड्राफ्ट या ई चेक। तो जो कैश बिफोर डिलीवरी हम लोग करते हैं ना, यानी कि सामान अभी आने से पहले जिस हम कैश को पेड कर देते हैं, पेमेंट कर देते हैं, उसी को क्या बोलते हैं, ऑनलाइन पेमेंट। यानी कि यहाँ करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। और, और क्या हो सकता है, ई कैश भी हो सकता है, ठीक है, ई कैश भी हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ओटीपी स्टैंड फॉर। ओटीपी का फुल फॉर्म बताना है, on time password, on time processing, one time password या नन ऑफ this. देखिए जो भी क्वेश्चन हो आप पूरा कंप्लीट पढ़ा करिए, उसके ऑप्शन भी कंप्लीट पढ़ा करिए, नहीं तो जल्दीबाजी में क्या होगा एग्जाम में ऑन टाइम पासवर्ड मार के आगे बढ़ जाएँगे, ठीक है। तो लेकिन यहाँ पे करेक्ट आंसर कौन सा होगा, one time password correct answer होगा, ओटीपी का फुल फॉर्म। फुल फॉर्म से संबंधित हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है जो कि इंपॉर्टेंट है, आपको प्लेलिस्ट में मिल जा, सॉरी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएँगे, उसको देख लीजिएगा। एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन वहाँ से आ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, थर्टी नाइन नंबर दिया है digital signature is a. Digital, digital signature है वो क्या है, एक डिजिटल आईडी है या send as attachment to web page email message. Digital signature कहलाता है जो ईमेल में या वेब पेज पे हम मैसेज करते समय लगा होता है वो ऐसा आईडी, या is use for verify the attachment send using web, यानी कि ऐसा अटैचमेंट जो हम सेंड करते हैं वेब का प्रयोग करके उसको वेरीफाई करने के लिए जो होता है उसी को डिजिटल सिग्नेचर करते हैं, या दोनों उपरोक्त दोनों के या इनमें से कोई नहीं। तो डिजिटल सिग्नेचर किसको बोला जाता है, डिजिटल सिग्नेचर एक है use for verify the attachment send using web, is correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है forty number, the study of encryption is called, यानी कि ऐसा अध्ययन जिसमें इंक्रिप्शन का प्रयोग किया जाता है उसको क्या कहते हैं, तो उसको क्या कहते हैं, डिक्रिप्शन, क्रिप्टोग्राफी, फायरवॉल या ऑल ऑफ these. तो करेक्ट आंसर यहाँ क्या हो जाएगा, क्रिप्टोग्राफी कहलाता है। इंक्रिप्शन का अध्ययन क्रिप्टोग्राफी कहलाता है, याद रखिएगा। इंक्रिप्शन का स्टडी क्या कहलाता है, क्रिप्टोग्राफी। नेक्स्ट क्वेश्चन है द वायरस स्प्रेड थ्रू, यानी कि वायरस किसके द्वारा फैलता है ये बताना है, मेल्स के द्वारा, पेन ड्राइव्स और सीडीज के द्वारा, ये वेबसाइट के द्वारा या ऑल ऑफ these. तो वायरस जो होते हैं सभी माध्यम से फैलते हैं, मेल्स के द्वारा, पेन ड्राइव्स और सीडीज के द्वारा, वेबसाइट के द्वारा, यानी कि correct answer all of these होगा, यानी कि सभी के द्वारा आपका वायरस स्प्रेड होता है, फैलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Java is a language, Java कैसा लैंग्वेज है वो बताना है, कैसा लैंग्वेज है, वीकली टाइप्ड है या स्ट्रांगली टाइप है या मॉडरेट टाइप है या नन ऑफ these. तो जावा एक प्रकार का लैंग्वेज है जो कि इनमें से कोई नहीं है। ये जावा क्या होता है, जावा आपने देखा होगा तो एक कोड टाइप में ऐसे ऐसे सब लिखा होता है, उसी को जावा लैंग्वेज बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है forty three number, how many primitive data types are there in Java. Primitive data कितने टाइप का होता है जावा में ये बताना है। तो प्रिमिटिव डाटा टाइप जो होता है जावा में वो टोटल कितने प्रकार के होते हैं, आठ प्रकार के होते हैं, करेक्ट आंसर आठ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Visual Basic is a tool that allow you to develop application in, यानी कि विजुअल बेसिक टूल्स जो है जो आपको एप्लीकेशन को डेवलप करने में प्रयोग किया जाता है वो क्या है, तो वो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका graphical user interface, correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी फाइव नंबर, दिया है the default data type for Visual Basic is, ऐसा डिफॉल्ट डाटा टाइप जो विजुअल बेसिक में होता है के लिए होता है वो क्या होता है, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे वेरिएंट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है forty six number, array can be resized at any time, किस टाइप का एरे जो होता है रिसाइज किया जा सकता है किसी भी समय, तो डायनेमिक एरे होगा या फिक्स्ड एरे होगा या मल्टी डायमेंशनल एरे होगा या कंट्रोल एरे होगा। तो यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा डायनामिक एरे जो होता है उसको कभी भी हम लोग रिसाइज कर सकते हैं डायनामिक एरे को। नेक्स्ट क्वेश्चन है storage size, storage size of byte data type is, यानी कि बाइट डाटा टाइप का स्टोरेज साइज क्या होता है, तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा जो साइज होता है बाइट डाटा टाइप का वो टू बाइट होता है, ठीक है, जो स्टोरेज साइज होता है बाइट डाटा टाइप का वो टू बाइट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी एट नंबर, दिया है the default data type for VB is, VB का जो डाटा टाइप डिफॉल्ट है वो क्या है, इंटीजर है, वेरिएंट है, स्ट्रिंग है या डेसिमल है। तो वीबीए जो होता है डाटा टाइप के लिए है, डिफॉल्ट कौन सा होगा इसमें, तो बी करेक्ट आंसर हो जाएगा वेरिएंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी नाइन नंबर, दिया है M D I stand for, M D I का फुल फॉर्म बताना है, तो यहाँ एम डी आई का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा, multiple document interface, multiple document interface, MDI का full form multiple document interface. Next question है, मैं ऑलरेडी बोल रहा हूँ, देखिए यहाँ पे हर एक क्वेश्चन में यानी कि आपको CITS के एग्जाम दे रहे हैं तो चार से पांच क्वेश्चन आपको फुल फॉर्म से आएंगे, ठीक है, जिसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। Full form, computer full form का मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, उसको देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी नंबर, दिया a boolean data type can store bytes, एक बुलियन टाइप का डाटा टाइप है, ठीक है, बुलियन डाटा टाइप है, वो स्टोर कर सकता है कितने बाइट को, तो बुलियन डाटा टाइप जो है वो स्टोर कर सकता है टोटल चार बाइट्स को। तो इस प्रकार हमने इस वीडियो में टोटल आपको क्वेश्चन कराने की कोशिश किया। अगर आपने एक से लेकर ट्वेंटी वन तक अभी तक वीडियो नहीं देखे हैं तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से देख सकते हैं, या यहाँ पे आई बटन पे आपको मिल जाएगा प्लेलिस्ट, या आप वीडियो के माध्यम प्लेलिस्ट में भी जाके CTI COPA या CSA लिखा होगा वहां से देख सकते हैं अपने। ये सेशन अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। Okay, thanks for watching this videos guys.